नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल be Like Engineers में। दोस्तों, जब भी हमसे कोई पूछता है कि मैं अपना घर बना रहा हूँ, कौन सा सीमेंट लगाऊँ, तो हमको उस टाइम पे जो याद आता है हम वो उसको बता देते हैं। लेकिन जब हम अपना घर बनाते हैं तब हमारा दिमाग चकराता है कि मैं अब कौन सा सीमेंट लगाऊँ। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि मार्केट में अभी कौन-कौन से सीमेंट टॉप पे चल रहे हैं। दूसरा, आपको घर बनाने के लिए कौन सा सीमेंट लगाना चाहिए और उसको लगाने से पहले उसमें क्या-क्या देखना चाहिए। तो वीडियो में मेरे साथ एंड तक बने रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए, आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए सीधे वीडियो को शुरू करते हैं। तो आइए अब बात करते हैं top cement in the market. तो देखिए, सबसे पहले है हमारा ACC cement, second UltraTech cement, third Ambuja cement, fourth Emami cement और फिफ्थ आता है जेपी सीमेंट। अब देखिए, लेकिन हमको सिर्फ कंपनी का नाम देख के सीमेंट कभी नहीं खरीदना है अपना घर बनवाने के लिए। देखिए, हर कंपनी का भी अलग-अलग सीमेंट का टाइप होता है, ग्रेड होता है, ठीक है, उसका जो मिक्सचर होता है यानी कि इंग्रेडिएंट्स जो होते हैं सीमेंट के वो अलग-अलग होते हैं। तो आज मैं आपको उसी के बारे में बताता हूँ कि कौन सा क्या आपको देख के ख़रीदना है। तो देखिए, जनरली हम दो टाइप के सीमेंट सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं। पहला होता है हमारा ओपीसी यानी कि ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट, और दूसरा होता है हमारा पीपीसी यानी कि पोजोलेना पोर्टलैंड सीमेंट। चलिए अब एक एक करके दोनों के बारे में डिटेल में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं ओपीसी की। तो फ्रेंड्स, ओपीसी सीमेंट तीन ग्रेड में अवेलेबल होता है, 33, 43 और 53। अब हमारे मन में ये भी सवाल आता है कि ये क्या है, 33, 43, 53 ये क्या है? तो फ्रेंड्स, ये होती है सीमेंट की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ। अब फ्रेंड्स, अगर आप कोई ऐसा कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं जहां पे आपको कम टाइम में ज़्यादा स्ट्रेंथ चाहिए तो आपको बिल्कुल ओपीसी यूज़ करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रेंथ को अचीव कर लेता है। तो दोस्तों, सवाल अब हमारे मन में ये आता है कि जब ओपीसी इतना अच्छा सीमेंट है, स्ट्रेंथ भी अच्छी है, सब कुछ अच्छा है, तो लोग पीपीसी सीमेंट यूज़ ही क्यों करते हैं? तो आइए अब मैं आपको पीपीसी के बारे में डिटेल में समझाता हूँ। तो दोस्तों, पीपीसी यूज़ होने का सबसे बड़ा रीज़न तो ये है कि पीपीसी ओपीसी के मुकाबले में थोड़ा सा सस्ता होता है। सेकंड, जो पीपीसी होता है वो केमिकल्स के अगेंस्ट बेटर रेसिस्टेंस प्रोवाइड कराता है। थर्ड, कि इसकी वर्केबिलिटी बहुत ही अच्छी होती है।
आइए अब बात करते हैं इनके यूजेस की कि ओपीसी कहाँ पे यूज़ होता है और पीपीसी कहाँ पे यूज़ होता है। तो देखिए फ्रेंड्स, जितने भी आपके घर के इम्पोर्टेंट स्ट्रक्चरल मेंबर होते हैं, जैसे कि फुटिंग, कॉलम, बीम और स्लैब, इन सब में आप बिल्कुल आंख बंद करके ओपीसी का यूज़ कर सकते हैं, आपको कुछ भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं पीपीसी के यूजेस की। तो देखिए दोस्तों, आप plaster, टाइल, ब्रिक वर्क, इन सभी तरह के कामों के लिए पीपीसी का यूज़ कर सकते हैं, जहाँ पे अर्ली इनिशियल स्ट्रेंथ यानी कि आपको जल्दी कोई स्ट्रेंथ नहीं चाहिए होती है, उन कामों के लिए आप पीपीसी का यूज़ कर सकते हैं। अब मेरी तरफ से सीमेंट के लिए आप लोगों को एक इम्पोर्टेंट सलाह। तो देखिए, आप इनमें से किसी भी ब्रांड का ओपीसी सीमेंट खरीद लीजिए आंख बंद करके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ बातें मैं पहले बताता हूँ आपको कि सबसे पहले तो अगर आपके पास सीमेंट को स्टोर करने की जगह नहीं है तो आप बल्क में सीमेंट बिल्कुल मत खरीदिए, क्योंकि वो ख़राब हो जाएगा, सेट हो जाएगा पड़े पड़े, अगर प्रॉपर स्टोरेज नहीं रहा तो। अब देखिए, लेकिन ये भी फ़ायदा है कि बल्क में सीमेंट खरीदेंगे तो सीमेंट सस्ता पड़ेगा। तो आप क्या कीजिए कि बल्क में पेमेंट कराइए उसको, लेकिन उससे ये बोलिए कि हमको जैसे जैसे लगेगा हम वैसे सीमेंट मंगवाते रहेंगे। तो ये बात आप पहले ही डीलर से कर लीजिए। और जब भी आपके सीमेंट की डिलीवरी हो, मान लीजिए कि थोड़ा आपने 50 बैग पहले मंगवाया, फिर 100 बैग मंगवाया, 20 बैग मंगवाया, तो हर बार उसका जो सीमेंट बैग होता है उस पर चेक ज़रूर कीजिएगा कि आपको पी ओपीसी ही आया है या कोई दूसरा सीमेंट भेज दिया है, क्योंकि ऐसा बहुत सी बार हो जाता है। तो दोस्तों, अगर इस वीडियो में बताई गई हर स्टेप को, हर इन्फॉर्मेशन को अगर आप सही से फॉलो करेंगे तो बिल्कुल आपका घर बहुत ही ज़्यादा मजबूत बनेगा। अब मैं ये उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो के साथ आपका सीमेंट को ख़रीदने से कि ओपीसी क्या होता है, पीपीसी क्या होता है, कहाँ यूज़ होना चाहिए और कौन सा सीमेंट घर बनाने के लिए ख़रीदना है, ये सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और हाँ, वीडियो के लिए नेक्स्ट टॉपिक भी ज़रूर बताइएगा कि अगला वीडियो आपको किस टॉपिक पे चाहिए। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने उन दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जो अपना घर बनाना चाह रहे हैं और सीमेंट खरीदने में उनको कन्फ्यूजन है। उसके बाद चैनल को सब्सक्राइब और उसके पास में जो बेल बटन आएगा उसको ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। उससे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, मिलूंगा अगले वीडियो में एक और नई बेहतर जानकारी के साथ। तब तक के लिए विदा लेना चाहूँगा। जय हिंद, धन्यवाद।